दोस्तों आज मैं आगया हूँ उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े बकरी बाजार में आप सोच रहे होंगे बकरी बाजार ये कैसा बाजार है तो दोस्तों हाँ मैं सही बोड़ रहा हूँ बकरी बाजार यहां पर और यहां पर तो इतने जादा बकरी बकरे बकरे और बकरिया पैदल या काडियों से नहीं आते हैं बलकि ट्रकों में भर भर कराते हैं भूसे की तरह हैं इतने लगभग बहुत सारे ट्रक्स यहां पर देखे मैंने उन सब में बकरें बकरियां ही भर के आई थी और उसके पाद मैंने सोचा कि क्योंना एक अच्छा सा वीडियो बना लिया जहां पर मैंने एक साथ इतने सारे बकरें और बकरियां देखी हूँ यह भी एक मार्केट है जो बकरें और बकरियों के नाम से ही फेमस है यह मैं हूँ और मेरे पापा है मैं मेरे पापा के साथ बाहर जा रहे थे तो रास्ते में यह मिला तो मैंने सोचा क्योंना एक अच्छा सा वीडियो बना ऐसा है तो उसके पाथ मैं एक देखता हूँ बकरे को यह बकरा है इतना वड़ा है कि नॉर्मल यहां पर सायद ही कोई बकरिया होंगी तो मैंने इनसे प्राइज पूचा इनका तो इन्होंने बताया 50,000 50,000 से नीचे एक भी नहीं देंगे भाई देखो इतना वड़ा है कि इसके कमर से उपर पढ़ रहा है मगर नॉर्मली छोटे छोटे बकरिया और बकरिया होती है इसका साइज कुछ जादा ही है और देखने में भी अच्छा लगता है इसकी वैराइटी मुझे पता नहीं है साइद आपको पता हो तो कमेंट में बताएगा जरूर और इसके बाद मैं सुच काफी दिर तक घुमता रहा और देखता रहा यहां पर मुझे तो चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ बकरे और बकरिया ही दिखाई देती थी तो मैं और क्या ही बुलू इसके लिए और मुझे वीडियो बनाना तो बहुत ही जादा पसंद है तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी पसंद को ढाल दिया जाए तो उसके बाद काफी देर तक मैं यूँ ही वीडियो बनाता रहा और काफी देर तक काफी दूर तक गया और बजार के अंदर भी बकरिया थी बजार के बाहर भी चारो तरफ सिर्फ वर सिर्फ बकरे जी थी यहां पर किसान भी अपने बकरी बक्रीण को ले और कुसान बंचे लीवार्ण को ले कर आते हैं और वहां पर जी चहां ते मेंगें नेमें कारी में बड़़ ह disp Hmmm ये देखे बजार के बाहर है उपर देख सकते हैं बकरे बकरियां हैं तो पूरे ट्रक में लदे हुए हैं उपर से नीचे तक मतलब पूरे भरे हुए हैं ये सारे ट्रक सिर्फ बकरे बकरियों के लिए हैं इतने गाडियां खड़ी हुए हैं जहां तक मी मैंने देखा उपर से खड़े होकर जाते हुए आंगे चल कर भी देखा हर जगा सिर्फ और सिर्फ मुझे पक्रे और बक्रियां ही दिखाएं दी यहां पर थो इंसानों से जादा सिर्फ और सिर्फ बक्रे और बक्रियां थी यह मेरे लाइप का तो पहला एक्सपिरियंस था अगर आपको इससे बड़े मार्केट के बारे में पता हो बक्रे बक्रियों के तो आप जरूर बताईए कमेंट सेक्शन में आपने हमारा वीडियो यहां तक देखा इसके लिए धन्डवाद वीडियो देखने के बाद आप पताएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा और कमेंट सेक्शन में अपनी जरूर दीजेगा और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा तब तक के लिए धन्डवाद